kahani jantantra ki। जी हाँ, एक बार आप तमाम दर्शकों का पुनः स्वागत है the democratic mirror के इस आठवें एपिसोड में। आज हम बात करने जा रहे हैं भारत के महान दार्शनिक, महान विद्वान, देश के दूसरे राष्ट्रपति भारत रत्न सर्वपल्ली डॉक्टर राधाकृष्णन के बारे में। जी हाँ, आपने भारतीय दर्शन को उदात्त स्वरूप प्रदान करते हुए भारत के जो ज्ञान विज्ञान की परंपरा निर्बाध रूप से चली आ रही थी उसको प्रारंभ प्रदान करने का काम किया था। जी हाँ, आपका जन्म 5 सितंबर प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है। कहा जाता है कि आप जब राष्ट्रपति बने तो आपके शिष्यों द्वारा यह कामना की गई कि यह दिवस आपके जन्म दिवस के रूप में मनाया जाए। आपने सुनिश्चित किया न कि मैं जीवन पर्यंत एक शिक्षक रहा हूं और इसीलिए यह दिवस शिक्षकों को समर्पित करते हुए राष्ट्रीय शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है। वर्ष उन्नीस सौ बासठ से यह दिवस मनाया जाता है। ज्ञात हो कि डॉक्टर राधाकृष्णन इसी वर्ष भारत के राष्ट्रपति बने थे, बासठ से लेकर सड़सठ तक। इसके अलावा प्रत्येक वर्ष 5 अक्टूबर को विश्व शिक्षक दिवस मनाया जाता है। ध्यान देने की बात है, 5 सितंबर भारत में शिक्षक दिवस और 5 अक्टूबर विश्व शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन की अहमियत इसलिए और बढ़ जाती है कि आप उन चुनिंदा तीन लोगों में से एक हैं जिन्हें जब वर्ष उन्नीस सौ चौवन में भारत रत्न अर्थात भारतवर्ष के सब सर्वोच्च नागरिक सम्मान की शुरुआत की गई तो आपको, आप वह पुरस्कार पाने वाले, आप वह सम्मान पाने वाले पहले व्यक्ति थे वर्ष उन्नीस सौ चौवन में। जबकि जैसा कि हमने अपने पिछले एपिसोड में जिक्र किया था, भारत के दूसरे प्रधानमंत्री डॉक्टर सॉरी लाल बहादुर शास्त्री ऐसे पहले व्यक्ति थे जिन्हें मरणोपरांत भारत रत्न से विभूषित किया गया था। बहरहाल भारत रत्न की शुरुआत तो उन्नीस सौ चौवन में हो गई थी, लेकिन जनता पार्टी की सरकार आने के बाद, जनता पार्टी अर्थात जब श्री मोरारजी भाई देसाई भारत के प्रधानमंत्री हैं, तब उन्होंने संविधान के अनुच्छेद 18, जिसका टाइटल है एबोल्यूशन ऑफ द टाइटल्स, उपाधियों का अंत, अनुच्छेद 18 के आलोक में भारत रत्न को सम्मान को बंद करने का निर्णय लिया था, जिसके विरुद्ध सर्वोच्च न्यायालय में केस गया और माननीय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा बालाजी राघवन बनाम भारत संघवाद उन्नीस सौ चौरानवे में स्पष्ट आदेश दिया गया कि सम्मान और टाइटल में अंतर है। हमारा संविधान टाइटल्स की बात करता है, जिसके अंतर्गत राय बहादुर, नाइटहुड, श्री श्री 108, 118 इन जैसे जो उपाधियां थी उसके अंत की बात करती है, जबकि सम्मान है। भारत रत्न एक अपने देश के प्रति किए गए कर्तव्यों के प्रति कृतज्ञ राष्ट्र द्वारा अर्पित किया गया एक सम्मान होता है। जैसे कि पीएचडी की एक डिग्री होती है, उसी प्रकार कहा गया कि भारत रत्न एक सम्मान है। बहरहाल इस आलोक में जब कांग्रेस की सरकार दोबारा वापसी करती है 1980 में, तो श्रीमती इंदिरा गांधी की सरकार द्वारा फिर से भारत रत्न को रीस्टैंड किया जाता है। और बड़ा इत्तेफाक है कि जिस सरकार ने, जिस मोरारजी भाई देसाई की सरकार ने भारत रत्न को एबॉलिश किया था, एक समय ऐसा आता है कि उन्हें खुद भी इस सम्मान से नवाजा जाता है। बहरहाल सर्वपल्ली डॉक्टर राधाकृष्णन एक विख्यात दार्शनिक थे। अद्वैत अद्वैत दर्शन पे उन्होंने एक विहंगम कार्य किया था। कहते हैं कि भारत को दुनिया से जोड़ने का जो काम मैक्स मूलर ने किया था, जर्मन दार्शनिक, उसको उसका स्थानीय रूप, उसके राष्ट्रीयकृत रूप में राधाकृष्णन ने, ने अमली जामा पहनाया था। राधाकृष्णन कई विश्वविद्यालयों में कुलपति के रूप में भी कार्यरत थे और 1931 में पहली बार उनका आगमन होता है राजनीतिक पटल पे, जब उन्होंने गांधी जी के सविनय अवज्ञा आंदोलन से प्रभावित होकर स्वयं को राष्ट्र निर्माण में शिक्षा के साथ साथ राष्ट्र निर्माण से भी जोड़ने का काम किया। इसके उपरांत भारत के संविधान सभा के सदस्य के रूप में आप निर्वाचित हुए। भारत के संविधान सभा के सदस्य के रूप में आपके द्वारा दिए गए तर्क और भाषण आज भी एक अभिलेख के रूप में कार्यरत है। जब देश की आज़ादी का प्रश्न हुआ, आज़ादी प्राप्त हुई, तो जैसा कि हमें ज्ञात है, लॉर्ड माउंटबेटन के भारत से जाने के उपरांत सी राजगोपालाचारी को भारत का पहला गवर्नर जनरल बनाया गया। वे एकमात्र ऐसे गवर्नर जनरल थे जो भारत और अंग्रेज के बाद एकमात्र भारतीय गवर्नर जनरल थे। उसके बाद भारत में राष्ट्रपति का पद की शुरुआत हो गई थी। तो इसके पीछे दर्शन यह था कि भारत जो है वह नॉर्थ का अगर पीएम हो, नॉर्थ का अगर प्रेसिडेंट हो, तो एक पद साउथ को जाना चाहिए। उसी आलोक में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद द्वारा वर्ष 1950 में राष्ट्रपति पद ग्रहण करने के उपरांत वर्ष उन्नीस सौ बावन में हुए पहले राष्ट्रपति चुनाव में डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन को भारत का उपराष्ट्रपति निर्वाचित किया गया। और यह हम सबको जानकारी है, जैसा कि हमने अपने विगत एपिसोड में जिक्र किया था, राष्ट्रपति का जो निर्वाचन प्रणाली है, निर्वाचन प्रक्रिया है, वह पूरे के पूरे इलेक्ट्रल कॉलेज द्वारा किया जाता है, जिसके अंतर्गत देश के चार हजार आठ सौ छियानवे इलेक्ट्रल कॉलेज के मेंबर शामिल होते हैं, जिसमें 4120 विधायक होते हैं, जबकि 776 लोकसभा और राज्यसभा के सदस्य होते हैं। अर्थात कुल 4896 लोग मिलकर भारत के राष्ट्रपति के लिए निर्वाचक मंडली बनाते हैं। उसके माध्यम से मतों के एकरूपता एवं समतुल्यता के आधार पर राष्ट्रपति का निर्वाचन किया जाता है। इसके ठीक अलग तरीका है उपराष्ट्रपति के निर्वाचन का, जब लोकसभा और राज्यसभा के तमाम सदस्य 543, अब 545 से लोकसभा सदस्यों की संख्या 543 कर दी गई है, क्योंकि दो सदस्य जो एंग्लो इंडियन कोटा से निर्वाचित होते थे, नामित होते थे, उस पद को वर्ष 2019 में निरस्त कर दिया गया है। तो लोकसभा के 543 सदस्य जबकि राज्यसभा के 245 सदस्य, अर्थात कुल 788 सदस्य मिलकर भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचन सुनिश्चित करते हैं। उसी आलोक में महान दार्शनिक सर्वपल्ली डॉक्टर राधाकृष्णन ने दो अपने दो कार्यकाल में उपराष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति का सबसे महत्वपूर्ण काम जो भारत के संविधान में विदित है वह है राज्यसभा का सभापतित्व, संसद के ऊपरी सभापति का ऊपरी ऊपरी सदन का सभापतित्व। यह पद कहा जाता है कि दक्षिण अफ्रीका के मॉडल पे आधारित है। और राष्ट्रपति के का पद खाली होने पे असामयिक स्थिति में उपराष्ट्रपति को भारत का राष्ट्रपति बनाया जाता है। अगले एपिसोड में हम इसके बारे में कुछ और जिक्र करेंगे कि कैसे इस देश में एक समय ऐसा भी आया जब इस देश के राष्ट्रपति का पद खाली हो गया, इस देश के उपराष्ट्रपति का पद खाली हो गया और सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश, कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश हबीब हिदायतुल्लाह साहब को भारत का कार्यकारी राष्ट्रपति बनाया गया। खैर, इस एपिसोड का जिक्र हम अगले एपिसोड में करेंगे जब वराहगिरी वेंकटगिरी के राष्ट्रपति बनने की प्रक्रिया पर जब जिक्र किया जाएगा। बहरहाल 10 वर्ष के कार्यकाल में उपराष्ट्रपति के रूप में जो राधाकृष्णन ने देशवासियों को प्रस्तुत किया था, उस क्या कहिए, उस सम्मान या उस प्राइज या उस अवार्ड के तहत वर्ष उन्नीस सौ बासठ में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जैसे मूर्धन्य व्यक्तित्व के द्वारा खाली किए पद पर इस देश ने संवेद स्वर में डॉक्टर राधाकृष्णन को पदासीन किया। और बड़ा संयोग है, बड़ा इत्तेफाक है कि आपको देश के तीन प्रधानमंत्रियों के साथ कार्य कर, करने का मौका मिला था। पहला प्रधानमंत्री नेहरू, दूसरे गुलजारी लाल नंदा और तीसरे, तीसरे लाल बहादुर शास्त्री और यहाँ तक कि श्रीमती इंदिरा गांधी जी को भी पद की शपथ आपने ही दिलाई थी। अर्थात कुल चार राष्ट्रपतियों के साथ काम करने का, आपका चार प्रधानमंत्रियों के साथ काम करने का मौका मिला था। यही सौभाग्य कालांतर में रामास्वामी वेंकटरमन के साथ हुआ था। बहरहाल भारत का राष्ट्रपति, भारत के राष्ट्रपति बनने के उपरांत उन्होंने देश की तमाम, और ज्ञात हो कि भारत का राष्ट्रपति देश के तमाम केंद्रीय यूनिवर्सिटीज, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज का चांसलर हुआ करता है। लेकिन एक अपवाद है। अपवाद यह है कि दिल्ली यूनिवर्सिटी जो है, दिल्ली यूनिवर्सिटी का चांसलर भारत का उपराष्ट्रपति होता है और भारत का राष्ट्रपति दिल्ली यूनिवर्सिटी का चांसलर होता है, सॉरी विजिटर होता है। और एक इंटरेस्टिंग फैक्ट यहाँ यह है, शायद हमने कभी जिक्र भी किया हो जनतंत्र की इस कहानी में, कि रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा स्थापित शांति निकेतन देश का एकमात्र विश्वविद्यालय विश्वविद्यालय है जिसका चांसलर, जिसका जिसका कुलाधिपति भारत का प्रधानमंत्री होता है। तो इस हैसियत से, जैसा कि सर्वपल्ली राधाकृष्णन ने कहीं कहा भी था कि मेरे लिए राष्ट्रपति होने का सबसे बड़ा फायदा यह है कि मैं देश के केंद्रीय यूनिवर्सिटीज का कुलाधिपति हूँ जिसे मैं जीता हूँ। राष्ट्रपति पद से सेवानिवृत्ति होने के बाद वे अपने मूल स्थान मद्रा मद्रास चले गए। उनका जन्म मद्रास में हुआ था। मद्रास के बारे में एक इंटरेस्टिंग फैक्ट यह है कि किसी जमाना में जमाने में मद्रास एक प्रांत हुआ करता था। कालांतर में तमिलनाडु प्रदेश की राजधानी मद्रास हुई, लेकिन वर्तमान में मद्रास नाम का कोई जगह इस देश में नहीं है। मद्रास का नाम चेन्नई कर दिया गया है। यह ठीक उसी तरह है जैसे कि आज़ादी से पहले बॉम्बे प्रदेश हुआ करता था। एक मई 1960 को बॉम्बे प्रदेश का पुनर्गठन करके महाराष्ट्र और गुजरात बनाया गया। महाराष्ट्र की राजधानी बम्बई बनाई गई और आज बम्बई नाम की कोई मूर्त जगह नहीं है, उसका नाम मुंबई ले चुका है। बहरहाल इस एपिसोड को खत्म करने से पहले हमें जिक्र करना चाहेंगे कि डॉक्टर राधाकृष्णन ने भारत के राष्ट्रपति के रूप में एक ऐसे, एक नेहरू के साथ कार्य करते हुए उन्होंने एक ऐसा बट वृक्ष, एक उस पद की गरिमा को इतना प्रांजल कर दिया कि आने वाले तमाम राष्ट्रपतियों से एक अपेक्षा करी गई, एक ऐसे रीति रिवाज, कस्टम, गाइडलाइन, मार्गदर्शन, आदर्श मूल्य की स्थापना की गई कि जहाँ भारत में सत्ता किसकी भी हो, चुनाव में हार जीत होती रहेगी, लेकिन भारत का राष्ट्रपति भारत गणतंत्र के प्रथम नागरिक के रूप में भारत के जो दुनिया का गणराज्य, जो दुनिया का नायाब गणतंत्र है, कहते हैं कि वैशाली इसकी में अभ्युदय हुआ था, उसके रक्षार्थ भारत के राष्ट्रपति के रूप में डॉक्टर सर्वेपल्ली राधाकृष्णन ने एक उदात्त मूल्य प्रस्तुत करते हुए भारत माता की सेवा में स्वयं को निछावर कर दिया था। आपका देहावसान वर्ष उन्नीस सौ में हुआ था। तब तक के लिए आज के इस अंक में देश के महान शिक्षक, दार्शनिक, उपराष्ट्रपति, राष्ट्रपति राधाकृष्णन को सत सत नमन, प्रणाम।